जय माता जी की। आप सभी हुक्म बन्ना व भाई साहब, आप सभी को मेरी तरफ से Sheela Shekhawat Gogamedi की तरफ से जय माता जी की। आज मेरा आप लोगों के सामने आने का मेन कारण जो चल रहा है वो आप सभी के सामने है। जैसा कि वसुंधरा सरकार ने हमारे साथ किया है, गरीबों को, मजलूमों को, किसान मजदूर, सभी पीड़ित वर्ग नीचे से नीचे दबाए रखा, लेकिन आज हमारे समाज ने, हमारी पैंतीस कौम ने मिलकर इसको जो तमाचा मारा है वो आप सभी के सामने है। आज जो कह रहे थे ना कि पैंतीस कौम कभी एक नहीं होती, कभी साथ नहीं देती, सुखदेव सा ऐसे कर रहे हैं, सुखदेव सा वैसे कर रहे हैं, अब आप लोग देखिए सुखदेव सा ने क्या किया है समाज के लिए। आज उनकी बदौलत, कांग्रेस सरकार उनकी बदौलत लगाई है कि समाज के सामने आज फिर से अपना परचम लहरा दिया उन्होंने। तो ये जीत हम सबकी जीत है। बाकी बनाओ आप लोग जय माता जी की आप सभी को, और जय राजपूताना, जय करणी सेना। और ये जय तो आप ये लगाइए कि हमारे समाज की जय हुई है। महारानी ने तो हमारे साथ बहुत अन्याय किया, आज महारानी को आपने महल से निकालकर झोपड़ी में ले जाके बिठा दिया। ये किसी एक की जीत नहीं है, ये हम सब की जीत है। और आज मैं बहुत खुश हूँ, इसीलिए मैं लाइव आई, वरना मेरा लाइव आने का कोई मतलब ही नहीं था। आज जश्न हो रहा है, कांग्रेस का जश्न नहीं हो रहा है, ये हमारी राजपूताना का जश्न है, आज हमारे राजपूतों का जश्न है। और ये बता दूं मैं आप लोगों को कि आज तो वसुंधरा जी को छोटा सा झटका लगा है, छोटा सा था ये तो सिर्फ एक उदाहरण, लेकिन आने वाले विधानसभा में सोचिए इनके साथ क्या होने वाला है। आने वाले विधानसभा में इनको वो धूल चटाई जाए, जाएगी जो इन्होंने कभी सोची भी नहीं होगी। और मैं तो बहुत खुश हूं इसके लिए। आज मैं सुबह से टीवी के सामने ही बैठी थी, क्योंकि ये जीत हमारे राजपूतों की जीत है, हमारी पैंतीस कौम की जीत है, और ये रानी पद्मिनी जी की जीत है, जो हमारी माता का अपमान चल रहा था ना, जो वसुंधरा सरकार ने करवाया है आनंदपाल जी के मैटर में, जो इन्होंने अनसुनवाई की थी ना, अब उसका यही परिणाम है। आज ये लोग भुगत रहे हैं और भुगतेंगे आगे आगे। और देखना, जो राजपूतों को गिराते हैं ना, वो कभी ऊपर उठ नहीं सकते।
आज राजपूतों की जो अनदेखी कर रही थी ना सरकार ने, वो इनकी आज कितनी बड़ी भूल साबित हुई है। आज तो ये लगा लो इनको जूता लगा है सिर में। और पद्मावती माता थी हमारी, जिसका अपमान ये बार बार करवा रहे थे, कभी कहीं, और फिर भी फिर भी राजपूतों के सामने साथ नहीं देने लग रहे थे। आज जब जाके इन्होंने थोड़ा बहुत साथ दिया, सरकार ने कम से कम थोड़ा सा माना तो सही कि हाँ राजपूत भी कुछ हैं। और आप लोगों ने आज तो इतिहास रच दिया। और मैं मैं तो चलो भगवान से यही कहती हूँ कि राजपूताना ना तो कभी अखंड बिखरे और ना कभी टूटे। ये तो अखंड राजपूताना है जो हमारे इतिहास में पहले भी हमने इतिहास रचवाया था और इतिहास रचा था और अब फिर रचने की तैयारी में है। और हमारा इतिहास तो हमने अपने खून से लिखा था, कलम से नहीं, खून से लिखा था। और राजपूतों का इतिहास कभी भी धूमिल नहीं हो सकता। और ये बिकाऊ मीडिया बार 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 बार, बिकाऊ मीडिया बार बार हमारी अनदेखी कर रही है ना, राजपूतों को गिरा रही है। कभी कह रही है गुंडे हैं, कभी कह रही है बदमाश हैं। तो हाँ बिल्कुल गुंडे हैं राजपूत, लेकिन किसके लिए? अपनी माँ बहन की इज़्ज़त बचाने के लिए। और माता पद्म, पद्मिनी हमारी माँ है। आज उनके आदर्श के कारण, आज जो आदर्श माता ने सिखाए थे ना, वो आदर्श हर हर भाई के अंदर है, हर माँ के अंदर है, हर बेटी के अंदर है। और हम भी उनकी आन बान शान का हमेशा ध्यान रखेंगे। बाकी एक बार फिर आप सबको बहुत बहुत बधाई और खुशी मनाए, बस पटाखे फोड़े, क्योंकि रानी जी का सिंहासन डोल चुका है, आप लोगों की जीत हो चुकी है और आने वाले लोकसभा और विधानसभा में फिर से इनको धूल चटाइए। जय माता जी की। Sheela Shekhawat Gogamedi.